Hello students, welcome to Step Up Academy. मैं Anjali Kushwah और मैं हूं आपके biology ट्यूटर। आज हम स्टार्ट करते हैं class 11th का चैप्टर नंबर 11, जिसका नाम है photosynthesis इन हायर प्लांट्स। और इस चैप्टर में हम लोग ऑलरेडी काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, काफ़ी सारी तो नहीं, मतलब बेसिक इंट्रोडक्टरी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ photosystems. बेसिकली photosystems जो टॉपिक है वो लाइट रिएक्शन के अंदर इंक्लूड होने वाला टॉपिक है। तो मतलब आज से पार्ट 3 से मैं स्टार्ट कर रही हूँ photosystems. बट लाइट रिएक्शन में एक जो ये फोटो सिस्टम सबसे पहला टॉपिक दिया है वो एज सच इतना क्लियरली समझ में नहीं आता। मैंने जब ये टॉपिक पढ़ा था class 11 में, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आया था, तो मैंने इसलिए इस पर्टिकुलर टॉपिक को एक्सक्लूड करके इसको अलग से पढ़ाया है। बाकी आप अभी ये समझने की कोशिश करिए कि जो पार्ट 3 वीडियो है it is a it is now the beginning of light reaction. और जैसा कि मैंने आपको समझाया था इन पार्ट 2 वीडियो कि photosynthesis जो होता है वो दो फेज में होता है। जैसे कि photosynthesis दो फेज में होता है तो भाई क्या देखा था आपने, दो फेज में जो पहला फेज होता है it is dark reaction, it is light reaction and the second is dark reaction. तो we are beginning with light reaction and in light reaction we are studying photosystem. Now what is photosystem या what are photosystem? तो मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश कर रही हूँ, तो ध्यान लगा के, मन लगा के समझिएगा। सबसे पहले एक कंसेप्ट सीखते हैं कि what is light harvesting complex. What is light harvesting complex? अब आपको हार्वेस्टिंग का सबको मतलब पता है क्या होता है भाई, किसी भी चीज़ को, किसी भी रेडी चीज़ को आपको फाइनली उसको एक्वायर करना। तो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स क्या होता है, ऐसा ग्रुप या ऐसा स्ट्रक्चर जो हमें हेल्प करेगा सनलाइट को पकड़ने के लिए, सनलाइट को पकड़ने के लिए, सनलाइट को ट्रैप करने में जो हमें पूरा एक कॉम्प्लेक्स हेल्प करता है, it is known as light harvesting complex. अब लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स देखो कैसे कैसे बनता है लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स। तो this is the exact structure of light harvesting complex, इस तरीके का कुछ दिखता है। Now what are the different parts that are present in light harvesting complex LHC? सबसे पहले अगर आप देख पा रहे हो तो it has various pigment molecule. क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं, तो मैं अब यहाँ पे लिख रही हूँ components of components of LHC। तो LHC आपको पता चल गया किस चीज में हेल्प कर रहा है, लाइट को ट्रैप करने में हेल्प कर रहा है। यहाँ पे लिख देती हूँ light harvesting complexes helps in trapping sunlight, sunlight को ट्रैप करने में।
सनलाइट को ट्रैप करने में हेल्प करते हैं लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स। अब उसके कंपोनेंट्स का क्या होता है, सबसे पहले अगर आप देखो तो उसमें आपको दिख रहा है रिएक्शन सेंटर। क्या दिख रहा है आपको उसमें? एक रिएक्शन सेंटर, मतलब एक सेंटर का मॉलिक्यूल है रिएक्शन सेंटर। और आपको साइड में कुछ दिख रहे हैं एंटीना मॉलिक्यूल्स। क्या दिख रहे हैं आपको? कुछ कुछ उसमें आपको दिख रहे हैं एंटीना मॉलिक्यूल्स। अब आप बोलोगे मैम हमें एंटीना मॉलिक्यूल्स नहीं दिख रहे, हमें पिगमेंट मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं। यही तो आपको कंसेप्ट समझाना है कि लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स में एक होता है रिएक्शन सेंटर और एक होता है पिगमेंट, एक हो, दूसरे और बाकी रिमेनिंग होते हैं एंटीना मॉलिक्यूल। जो रिएक्शन सेंटर होता है वो रिएक्शन सेंटर फॉर्म करता है हमारा chlorophyll A, the daddy pigment. याद आ रहा है chlorophyll ए क्या होता था? डैडी पिगमेंट। तो जो रिएक्शन सेंटर है वो हमेशा सिर्फ एक ही होता है और chlorophyll ए उस रिएक्शन सेंटर को बनाता है। अब आप बोलोगे मैम तो ये एंटीने मॉलिक्यूल्स को ना, एंटीना क्या होता है? एक हेल्पिंग सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होता है। तो ये एंटीना मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उसमें और रिमेनिंग सारे पिगमेंट्स आ जाते हैं, जैसे कि chlorophyll B, then xanthophylls and carotenoids and carotenoids and carotenoids. समझ में आ रही है कहानी? तो जो रिएक्शन सेंटर है किसी भी एलएचसी में, it is always formed by chlorophyll A. और अगर हम बात करते हैं एंटीना मॉलिक्यूल्स की तो they are formed, they are composed by, they are formed by chlorophyll B, xanthophyll and carotenoids. अब आपको पता है कि भाई एंटीना मॉलिक्यूल हैं तो वो अल्टीमेटली क्या करेंगे, पूरी डिफरेंट अलग अलग वेवलेंथ से आने वाली सनलाइट को एक्सेप्ट करेंगे दीज एंटीना मॉलिक्यूल्स। यहाँ से आप देखो फोटोन आ रहा है, मतलब कि एनर्जी आ रही है, लाइट आ रही है, वेवलेंथ आ रही है, अलग अलग वेवलेंथ की लाइट आके इन, इन एंटीना मॉलिक्यूल्स पे आके हिट होंगी और ये सारे एंटीना मॉलिक्यूल्स इस लाइट एनर्जी को फाइनली ट्रैप करके ट्रांसफर करेंगे टू द रिएक्शन सेंटर। और रिएक्शन सेंटर कौन बनाता है? Reaction centre is formed by chlorophyll A. Reaction centre is formed by chlorophyll A. फिर यहाँ से फर्दर आगे की प्रोसेस स्टार्ट होगी। लाइट पड़ने पे क्या होता है आप बताओ, जब भी एनर्जी मिलेगी, लाइट पड़ेगी तो इलेक्ट्रॉन हमेशा अपनी ग्राउंड स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट में जाते हैं, तो यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और फिर यहाँ कोई एक्सेप्टर उसको अल्टीमेटली एक्सेप्ट कर लेगा। वो कहानी बात की है, अभी आपको सिर्फ यहाँ इतनी कहानी समझने की ज़रूरत है इन लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्सेस कि light harvesting complex has two structure. Number one क्या होता है, रिएक्शन सेंटर होता है जिसको हमेशा फॉर्म करता है कौन, chlorophyll ए। उसके बाद में एंटीना मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि होते हैं chlorophyll B, xanthophylls and carotenoids. ये क्या करते हैं एंटीना मॉलिक्यूल्स? एंटीना मॉलिक्यूल्स के दो काम होते हैं, to trap, to trap, to trap light of various wavelength, अलग अलग वेवलेंथ की लाइट को ट्रैप करना, वेरियस वेवलेंथ्स ठीक है, वेवलेंथ लिखा है वो, तो ट्रैप करना अलग अलग वेवलेंथ की लाइट को। And second very very important, they prevent, they prevent किस चीज को प्रिवेंट करते हैं भाई? They prevent photo oxidation, they prevent photo oxidation of reaction centre या फिर chlorophyll ए। जो chlorophyll है भाई वो लाइट के पड़ने से ज़्यादा एक्सेसिव, अ, वेवलेंथ की, अ, लाइट पड़ने से ख़राब ना हो जाए, डैमेज ना हो जाए, उस चीज़ से भी बचाते हैं ये सारे एंटीना मॉलिक्यूल्स। समझ में आ गया इनका रोल क्या है? तो रिएक्शन सेंटर होता है chlorophyll A, antenna molecules also remaining pigment हो गए वो होता है। काम क्या होता है? अलग अलग डाइवर्स वेवलेंथ को एक्सेप्ट करना। दूसरा photo oxidation of chlorophyll A को प्रिवेंट करना, रिएक्शन सेंटर खराब ना हो जाए। ठीक है, इजी कहानी समझ में आ गई। तो मतलब ठीक है, प्लांट के पास chlorophyll के अंदर कौन से पार्ट में, मेम्ब्रेनस पार्ट में, स्ट्रोमा लैमेली एंड ग्राना में, स्ट्रोमा लैमेली एंड ग्राना में, ग्राना में स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसे हम बोलते हैं लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स। ये जो लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स है ये क्या करते हैं, लाइट को ट्रैप करने के काम आते हैं। क्या क्या कॉम्पोनेंट्स होते हैं इसमें, reaction centre and antenna molecule. अब now on the basis of reaction centre, now on the basis of reaction centre, इस रिएक्शन सेंटर के बेसिस पर, इस रिएक्शन सेंटर के बेसिस पे we have two types of photosystem. इस रिएक्शन सेंटर के बेसिस पे अगर आप यहाँ देखें तो मैं एक नई चीज लिखती हूँ, on the basis of, on the basis of reaction centre that is chlorophyll A. Reaction centre, हमारे पास दो तरह के फोटो सिस्टम होते हैं। पहला होता है photosystem 1 and secondly we have photosystem 2। क्या दिक्कत है भाई photosystem 1 एंड photosystem 2? हमारे पास दो तरह के फोटो सिस्टम होते हैं। अब आपको ये समझ में आया कि ठीक है, यहाँ पे सनलाइट आती है, लाइट आती है, सारे एंटीना मॉलिक्यूल्स उसको ट्रैप करते हैं और उसको ट्रांसफर कर देते हैं रिएक्शन सेंटर के पास। जब रिएक्शन सेंटर को लगता है कि हाँ ठीक है, अब सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी मिल गई, तो वो एक इलेक्ट्रॉन निकालता है जो एक्साइटेड होकर अपनी हायर एनर्जी स्टेट में उसको कोई एक्सेप्टर वहां से लेके चला जाता है। लेकिन अब ये रिएक्शन सेंटर क्या है? रिएक्शन सेंटर जो डैडी मॉलिक्यूल है। अब भाई डैडी है तो उसके नखरे भी होंगे। क्या नखरे होंगे भाई उसके? कि वो हर वेवलेंथ पे एक्टिवेट नहीं होगा, उसको एक स्पेसिफिक वेवलेंथ चाहिए जिस पर उसका एक्टिवेशन होता है, मतलब जिस पर वो इलेक्ट्रॉन को निकाल कर हायर एनर्जी स्टेट में भेज पाएगा। तो अगर इसी बेसिस पे इसको डिवाइड किया गया, अगर आप पी एस वन की बात करते हो तो यहाँ पे जो वेवलेंथ होती है इट इज 700 नैनोमीटर। 700 नैनोमीटर की वेवलेंथ दोगे जब जाके यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स एमिट होंगे। और अगर आप पी एस टू की बात करते हो तो it has 680 nanometre of wavelength, जिस पर यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल कर ऊपर वाले एनर्जी स्टेट में चले जाएंगे।
समझ आई कहानी? Reaction, light harvesting complex, light harvesting complex में होता है रिएक्शन सेंटर और एंटीना मॉलिक्यूल। रिएक्शन सेंटर किस वेवलेंथ ऑफ लाइट पे एक्टिवेट हो रहा है, उस हिसाब से हमने डेवलप करे दो photo system. We have photo system 1 and we have photo system 2। Clear ये वाली कहानी समझ में आया? मैंने आपको समझाया क्या क्या। अब देख लेते हैं बुक में क्या लिखा है, बुक क्या बोल रही है। तो उसको लिखना चाह रहे हो तो लिख लो, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो, और नहीं तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम देखते हैं बुक में क्या लिखा है। तो बुक में लिखा है pigments are organised into two photo system. दो फोटो सिस्टम में ऑर्गेनाइज्ड है, photo system 1 and photo system 2। And photo system and photo system 1 and 2 किस ऑर्डर में नाम रखे गए हैं? इनका नाम रखा गया है in the order which they are discovered. ठीक है, तो पहले पी एस वन मिला था इसलिए उसका नाम 1 है, फिर ये वाला सेकंड वाला बाद में मिला था इसलिए उसका नाम पी एस टू है। Each photo system has a chlorophyll A and accessory pigment. जो ये एसेसरी पिगमेंट की बात लिखी है ये कौन है? एंटीना मॉलिक्यूल्स। तो chlorophyll ए होता है reaction centre and the accessory pigment bound by protein. तो अलग-अलग प्रोटीन से कनेक्टेड होते हैं। समझ आ ही गया होगा बहुत आराम से। नाउ होता क्या है, all pigments except one molecule of chlorophyll A, सारे के सारे पिगमेंट सिर्फ किसको छोड़ के, chlorophyll ए को छोड़ के, form a light harvesting complex. तो ये क्या बना लेते हैं, सारे मॉलिक्यूल मिलके, सारे मॉलिक्यूल मिलके बना लेते हैं लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स और द एंटीना। क्या होता है अब, single chlorophyll A acts as reaction centre, और जो chlorophyll ए है वो रिएक्ट करता है, वो एक्ट करता है as reaction centre. In P S one the reaction centre absorb. अब पी एस वन में जो ये रिएक्शन सेंटर है chlorophyll ए है, ये कितने वेवलेंथ की सनलाइट एब्जॉर्ब, कितने वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब कर सकता है? इट इज कॉल्ड, इट एब्जॉर्ब्स या इट गेट्स एक्टिवेटेड एट 700 नैनोमीटर। तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं पी सेवन हंड्रेड। क्या बोलते हैं? P seven hundred. तो P S one is also known as P seven hundred. आपको जो कहानी समझ में आनी चाहिए वो इतनी आनी चाहिए कि भाई पी एस वन में जो रिएक्शन सेंटर है, जो chlorophyll ए है, वो 700 नैनोमीटर की लाइट एक्सेप्ट करेगा, तभी वो इलेक्ट्रॉन्स को निकालेगा। अब आप बोलोगे मैम इलेक्ट्रॉन को निकालना ही क्यों है, वो आगे की कहानी है, आपको सारी की सारी समझ आएगी। लेकिन अभी आप ये समझो, अगर photosynthesis स्टार्ट होना है, लाइट रिएक्शन स्टार्ट होनी है, तो ये प्रोसेस बहुत ही क्रूशियल है। It is very very important to happen. तो इसके लिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का इजेक्ट होना जरूरी है, एक्सेप्टर को एक्सेप्ट करना चाहिए और लाइट का आना भी जरूरी है। लेकिन लाइट की भी एक स्पेसिफिक वेवलेंथ होनी चाहिए। पी एस वन के लिए it is 700 nanometre, that is why it is called P seven hundred. And for P S two the reaction centre absorb wavelength of absorb light of 680 nanometre, इसीलिए हम पी एस टू को बोलते हैं पी सिक्स एटी। तो अब से नहीं भूलना है आपको, अगर आपको कोई पी सेवन हंड्रेड बोल रहा है तो इट इज पी एस वन, एंड अगर आपको कोई पी सिक्स एटी बोल रहा है तो आपको समझना है कि इट इज पी एस टू।
क्लियर? तो भाई ये कहानी बड़ा कंफ्यूज करती है सभी बच्चों को, मुझे भी करती थी, तो मैंने इसलिए इसको एक सेपरेट सेक्शन में पढ़ाया। अब आगे फर्दर जो वीडियोस होंगी उसमें हम लाइट रिएक्शन को ही कंटिन्यू करेंगे और अब हम आगे देखेंगे कि एक बार अब जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो गया, photosystems ने एक्ट किया, लाइट अलग अलग वेवलेंथ की लाइट बढ़ी 680 और 700, तो 600 700 कौन सी वेवलेंथ पढ़ने पर क्या आगे का प्रोसीजर होगा, दैट एवरीथिंग, कैसे एटीपी बनेंगे, that everything we will gonna cover in the next video. Clear? तो अभी कोई डाउट हो भाई इसमें तो अपने डाउट को पूछ लो, इंपॉर्टेंट है, यही नहीं समझ आए तो आगे कहानी समझ में नहीं आएगी। और अगर समझ आ गया है, मज़ा आ गया है तो वीडियो को जल्दी से कर दो लाइक, Step Up Academy को कर लो सब्सक्राइब, और फिर टाटा बाय बाय, मिलते हैं। चलिए टाटा बाय बाय।